दोस्तों, अगर आप फ़ोन पे इस्तेमाल करते हैं तो आपको फ़ोन पे पर अब personal loan मिलने वाला है, क्योंकि फ़ोन पे ने न्यूली लॉन्च कर दिया है personal loan की सेवा। अक्सर लोग फ़ोन पे का इस्तेमाल यूपीआई वगैरह के लिए करते हैं तो अब आप फ़ोन पे से personal loan भी ले सकते हैं। और आज के इस वीडियो में आप देखेंगे कि कहाँ पर आपको फ़ोन पे एप्लीकेशन में personal loan देखने को मिलता है और क्या रेट ऑफ़ इंटरेस्ट है और क्या इसका चार्जेस है और किस तरह से आप आगे अप्लाई कर सकेंगे। तो ये है फ़ोन पे का एप्लीकेशन जो कि इस प्रकार के इंटरफेस के साथ आप लोग जब ओपन करते हैं तो होम पेज आपको दिखता है। यहीं पर आप देखेंगे नीचे में लिखा हुआ है एक्सक्लूसिवली फॉर you, यानी पांच लाख रुपए तक हम यहां से personal loan ले सकते हैं। और न्यू करके लिखा हुआ है लोन वाले सेक्शन में, जो कि आप देखेंगे personal loan लिखा हुआ है। इस पर मैं क्लिक करता हूं। इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर बताएगा कि कितना तक के आपको लोन मिल सकता है, मिनिमम कितना और मैक्सिमम कितना। आप देखेंगे मिनिमम पचास हजार रुपए तक हम लोन ले सकते हैं और मैक्सिमम जो है एक लाख पंचानवे हजार रुपए तक मुझे लोन मिलेगा। तो अगर आप इससे कम करना चाहती हैं, जैसे मानकर चलो कि आपको एक लाख पंद्रह हजार चाहिए या फिर पंचानवे हजार चाहिए या फिर मानकर चलो एक लाख पाँच हजार रुपये चाहिए, तो इस तरह से ना आप यहाँ पर एक लाख रुपए चाहिए तो वो भी आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर ऊपर में लिखा हुआ है नो इनकम प्रूफ और पेपरलेस प्रोसेस, यानी ये जो प्रोसेस होगा पेपरलेस होगा, कहीं भी फिजिकली वेरिफिकेशन की जरूरत नहीं है, पूरा पेपरलेस होगा, कहीं भी पेपर नहीं देना है आपको और बिना इनकम प्रूफ के, मतलब ना तो आपसे बैंक स्टेटमेंट खोजा जाएगा और ना ही आपसे कोई इनकम वगैरह खोजा जाएगा, क्योंकि ये personal loan जो है प्री अप्रूव्ड आपको दिए जा रहे हैं। आप देखेंगे यहां पर 24 महीने का ऑप्शन, 18 महीने का और 6 महीने का। यहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट 1.5 प्रतिशत पर मंथ के हिसाब से बताया गया है, जो कि एनुअली अगर देखा जाए तो 18 प्रतिशत आपका हो जाता है। अब यहां पर आपका जो ईएमआई बनेगा, मान लो कि एक लाख रुपए आप ले रहे हो तो आपका ईएमआई उनचास सौ बानवे रुपए का बनेगा 24 महीना के लिए लेते हो तो, तिरसठ सौ इक्यासी रुपए का बनेगा 18 महीना के लिए लेते हो तो, और सत्रह हजार पाँच सौ तिरपन रुपया पर मंथ बनेगा अगर आप छह महीना के लिए लेते हो। यहां पर अगर डिटेल देखें तो इसमें चार्जेस वगैरह सब कुछ यहां पर बताया गया है। जैसे मान लो कि मैं लोन अप्लाई कर रहा हूं एक लाख रुपए का, यहां पर मंथली ईएमआई बन रहा है उनचास सौ बानवे रुपए का, इंटरेस्ट जो है डेढ़ डेढ़ प्रतिशत पर मंथ यानी वन पॉइंट फाइव प्रतिशत पर मंथ के हिसाब से, एनुअली अट्ठारह प्रतिशत। उसके बाद ड्यूरेशन है चौबीस महीने का, जो कि यहां पर बताया गया कि प्रत्येक महीना की थर्ड तारीख को यहां पर आपका ड्यू डेट रहेगा और फर्स्ट ईएमआई तीन नवंबर 2024 बताया गया। लेकिन एक चीज नीचे में लिखा हुआ है कि देखिए ईएमआई का जो डेट है वो चेंज हो सकता है लोन डिसबर्सल डेट के अनुसार से, ठीक है, यानी जब आपको लोन मिलता है उस अनुसार से। अब नीचे में टोटल लोन अमाउंट जो है एक लाख रुपए है, इसका जो प्रोसेसिंग फी लग जाएगा वो उनतीस रुपए लग जाएगा। यानी एक लाख रुपए आपने लोन अप्लाई किया, उनतीस सौ पचास रुपए आपको प्रोसेसिंग फी देना पड़ेगा और बाकी के जो आपका अमाउंट होगा वो आपके बैंक अकाउंट में डिसबर्सल किया जाएगा, यानी कि आपके बैंक अकाउंट में दिए जाएंगे, जो कि संतानवे हजार पचास रुपए आपके बैंक अकाउंट में दिया जाएगा। इस पर आप सोचते होंगे कि जो मेरे बैंक अकाउंट में पैसे आएंगे उसी पर तो इंटरेस्ट लगेगा ना, तो ऐसा नहीं है। आप अगर एक लाख के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका जो इंटरेस्ट है वो एक लाख रुपए पर लगेगा। ये अलग बातें हैं कि ये प्रोसेसिंग फी पहले ही आपसे ले लेते हैं। अब आप देखेंगे नीचे में कि टोटल लोन अमाउंट आप एक लाख रुपए ले रहे हैं, इनका प्रोसेसिंग फी भी आप पर ही गिरेगा। तो एक लाख रुपए का आप लोन ले रहे हैं, 1.5% पर मंथ के हिसाब से आपका जो यहाँ पर चार्ज हो जाएगा इंटरेस्ट वो 19,806 हो जाएगा, यानी आपको 19,806 रुपये एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, जो कि 24 महीना में। और आप देखेंगे यहाँ पर टोटल आप अमाउंट जो इनको पे करेंगे 24 महीना यानी 2 साल में वो एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ छह रुपये पेमेंट करेंगे। ठीक है, तो ये सब डिटेल यहाँ पर दिया गया है। ये अलग अलग हो सकती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके लिए अलग हो सकता है, कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि आपको कितना तक की अप्रूवल मिला है और किस तरह से आपका क्रेडिट स्कोर, सिबिल स्कोर वगैरह है। यहां पर देखेंगे पावर्ड बाय जो है phonepe lending service private limited है, ओके पर क्लिक कर देते हैं। अब यहां पर दूसरा है 18 महीने वाला, इसका भी व्यू डिटेल पर क्लिक करके देख लेते हैं कि कितना कुछ लगने वाला है। तो जो चार्जेस है उनतीस सौ पचास रुपया, वो तो इतना प्रोसेसिंग फी लगेगा ही। इसमें आप देखेंगे कि चौदह हज़ार आठ सौ चालीस रुपया जो है इंटरेस्ट लग रहा है, जो कि टोटल मिलाकर, और इसका ई एम आई तिरसठ सौ इक्यासी रुपये बन रहे हैं। उसी प्रकार से अगर छः महीने के लिए लेते हैं एक लाख रुपए का लोन तो प्रोसेसिंग फी उनतीस सौ पचास ही लगेगा और यहां पर आप देखेंगे तिरपन सौ बारह रुपए आपका इंटरेस्ट लगेगा, क्योंकि समय कम गया इसलिए इंटरेस्ट थोड़ा सा यहां पर कम गया है। तो टोटल आपको छह महीना में देना पड़ेगा एक लाख रुपए का, जो कि एक लाख पाँच हजार तीन सौ बारह रुपए। अच्छा, एक लाख पाँच हजार तीन सौ बारह रुपए ये तो इंटरेस्ट और आपने जो लोन लिया वो मिलाकर हो गया, लेकिन आपसे जो पहले ही प्रोसेसिंग फी ले लिया गया इसको भी तो आप जोड़ोगे ना, तो ये भी आप समझ लो कि एक्स्ट्रा में आपको वहां पर देना पड़ रहा है। अगर मैं टोटल बात करूं एक लाख पंचानवे हजार का, तो इसमें आपका देखोगे तो प्रोसेसिंग फी ज्यादा हो जाता है। जैसे प्रोसेसिंग फी देखोगे सत्तावन सौ बावन रुपए यहां पर प्रोसेसिंग फी हो जाता है और यहां पर जो है इंटरेस्ट भी बढ़ जाती है। तो इस तरह से ना आप यहां पर देख सकते हो जो लोन ऑफर आपको दिया जाता है इसमें सारे के सारे डिटेल में आपको बताए रहते हैं। अच्छा, आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो मान लो कि 48 मंथ के लिए चाहिए तो यहां पर आप एग्री करोगे और उसके बाद यहां से कंटिन्यू करोगे। जस्ट आप कंटिन्यू करते हो ना तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ता है और आगे का प्रक्रिया क्या आएगा, तो जो केवाईसी वगैरह है इसका प्रक्रिया आएगा। जैसे यहाँ पर आपको लोकेशन की परमिशन देना है, लोकेशन की परमिशन देने के बाद आप देखोगे टोटल के टोटल चार स्टेप है, जिसमें सबसे पहले तो आपको अपना केवाईसी डिटेल डालना पड़ेगा उसके बाद ऑटो पे सेटअप करना पड़ेगा, जो कि बैंक अकाउंट से ऑटो पे सेटअप करना पड़ेगा ताकि आपका ईएमआई जो है हर महीने कटता चला जाए, उतना बैलेंस आपको रखना पड़ेगा। उसके बाद आपके सामने लोन एग्रीमेंट आएगा। लोन एग्रीमेंट में यही डिटेल होता है, कितना चार्ज लग रहा है, किस तरह के इंटरेस्ट लग रहे हैं, किस तरह से आपको चुकाना है, सारे के सारा लोन एग्रीमेंट में डिटेल रहता है। उसके बाद वीडियो वेरिफिकेशन होगा, जो कि आपका केवाईसी वीडियो वेरिफिकेशन के तर्ज पर किया जाएगा, कहीं भी आपको फिजिकली जाना नहीं पड़ेगा। इसमें आप देखेंगे बेसिक डिटेल, जिसमें आपको पैन नंबर, पैन कार्ड के ऊपर जो नाम है, जो डेट ऑफ बर्थ है, उसके बाद आपका जेंडर क्या है, उसके बाद सैलरीड हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो, वो आप यहाँ से चुन लेंगे। यहाँ पर सिंपल से चुनिए। उसके बाद आपका मंथली इनकम कितना है, पर्पस ऑफ लोन यानी लोन लेने का क्या पर्पस है, तो आप यहाँ से चुन लीजिए। उसके बाद यहाँ पर कम्युनिकेशन डिटेल, जिसमें आपका email ID, communication address details सब कुछ डालते हुए कंटिन्यू करना है और उसके बाद बैंक अकाउंट से ऑटो पे सेट करना है, लोन एग्रीमेंट इनेबल करना है, देख लेना है, एग्री करना है और अंत में वीडियो वेरिफिकेशन करना है। उसके बाद एप्लीकेशन रिव्यू में जाएगा और जो बैंक अकाउंट से आप जो है ऑटो पे सेट करते हो, जो बैंक अकाउंट वहां पर देते हो, उस बैंक अकाउंट में आपका लोन अमाउंट दे दिया जाता है। तो अभी तक आपने इस वीडियो में देखा कि phonepe ने personal loan शुरू कर दिया है और phonepe से आप personal loan apply कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर personal loan पर क्लिक करता हूं तो अब ये बताएगा कि आपने कौन से स्टेप कंप्लीट नहीं किया है, क्या डिटेल है। तो देखिए यहाँ पर जो है आप देखेंगे एक लाख पंचानवे हज़ार लोन मैंने सेलेक्ट किया, केवाईसी वेरिफिकेशन जो है पेंडिंग है, उसके बाद ऑटो पे पेंडिंग है, उसके बाद लोन एग्रीमेंट, वीडियो केवाईसी, उसके बाद यहाँ पर लोन डिसबर्समेंट, जो कि आपका लोन अगर दे दिया जाता है तो यहाँ पर डन लिख दिया जाएगा। अगर लोन ऑफर देखना चाहते हैं तो व्यू ऑफर डिटेल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको लोन ऑफर भी देखने को मिल जाता है। तो इस तरह से ना आप काफ़ी आसानी से phonepe एप्लीकेशन में आकर आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि एक अच्छा सुविधा phonepe की तरफ से दिया गया है। हालांकि रेट ऑफ इंटरेस्ट कम नहीं है, अट्ठारह प्रतिशत बहुत ज़्यादा है। आप लोग मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए कि phonepe एप्लीकेशन में आपको ये लोन वाला ऑप्शन दिया गया है या फिर नहीं दिया गया है। अगर नहीं दिया गया होगा तो बहुत जल्द मिल जाएगा, धीरे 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 एलिजिबिलिटी के अनुसार से ये लोन ऑफर दिया जा रहा। उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलती हैं फिर एक नए वीडियो में, मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, आने वाले वीडियो आप आसानी से देख सकेंगे।